नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel जीवन जीने की कला में। दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि नई वीडियोज आप सभी को सबसे पहले मिलें। आइए आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। जानते हैं क्या आप भी टॉयलेट में करते हैं कुछ एक गलतियां? जी हाँ, इसी से रिलेटेड आज की जानकारी है। इन गलतियों से बचें क्योंकि इस संबंध में गाइडलाइंस यही हैं कि आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है, इसीलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनें। सबसे पहले तो वॉशरूम यूज करते वक्त नहीं करनी चाहिए ये कुछ एक गलतियां। जी हाँ, टॉयलेट जाना हमारी हर दिन की ऐसी रेगुलर आदत बन चुकी है कि कोई सोच भी नहीं सकता कि टॉयलेट जाने के दौरान आप कुछ गलतियां भी कर सकते हैं। हालांकि अगर आपको टॉयलेट करने के दौरान किसी तरह का स्ट्रेस हो या फिर आपका पेट साफ न रहता हो या टॉयलेट यूज करने के दौरान किसी तरह की दिक्कत महसूस हो रही हो तो इसका भी आपकी सेहत पर नकारात्मक असर पड़ सकता है। ऐसे में हम आपको बता रहे हैं उन गलतियों के बारे में जिन्हें आपको हर कीमत पर टॉयलेट में अवॉइड करना चाहिए। जी हाँ, ज़्यादा देर तक टॉयलेट में बैठना। बहुत से लोगों के लिए टॉयलेट में जाकर के बैठना रिलैक्सिंग लगता है, लेकिन अगर आप बहुत देर तक टॉयलेट सीट पर बैठे रहते हैं तो आपको जानकर हैरानी होगी कि इस वजह से आपकी वेन्स यानी कि नसों में सूजन आ सकती है और हेमरेज तक का खतरा हो सकता है। एक ही पोजीशन में देर तक बैठे रहना जिसमें आपके पैरों के साथ साथ रेक्टम पर भी जोर पड़ रहा हो, इसकी वजह से रेक्टम से ब्लीडिंग होने की आशंका रहती है। इसीलिए अगर आप में ये आदत है तो इसे तुरंत बदल दें और बहुत ज़्यादा देर तक टॉयलेट में न बैठे रहें। इसके बाद टॉयलेट में फ़ोन ले जाना। जी हाँ, मॉडर्न एज में स्मार्टफोन एक ऐसी ज़रूरत बन गया है कि लोग इसे हर जगह अपने साथ लेकर के जाते हैं, यहाँ तक कि टॉयलेट में भी। हालांकि यह एक गलत आदत है जिसे आपको तुरंत बदल देना चाहिए। टॉयलेट में कई तरह के कीटाणु और बैक्टीरिया होते हैं जो आपके स्मार्टफोन पर चिपक जाते हैं। टॉयलेट यूज करने के बाद आप हाथों को तो धो लेते हैं, लेकिन स्मार्टफोन पर चिपके हुए बैक्टीरिया फ़ोन के जरिए हमारे खाने और शरीर के अंदर प्रवेश कर जाते हैं और इस वजह से प्रॉब्लम्स स्टार्ट होने लग जाते हैं। बहुत ज़्यादा जोर लगाना। जी हाँ, बहुत से ऐसे लोग जिन्हें कब्ज की शिकायत होती है वे अपने अक्सर स्टूल पास करते वक्त बहुत या कहें ज़रूरत से ज़्यादा जोर लगाते हैं। ऐसा करना भी पूरी तरह से गलत है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा जोर लगाते हैं और फिर सांस लेते हैं तो इससे आपकी नसों पर प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और टिश्यूज के फटने का खतरा रहता है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत है तो अपना फाइबर इंटेक बढ़ाएं, यानी कि खाने में फाइबर वाली चीज़ें खाएं और उनकी मात्रा को बढ़ाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं और स्क्वाट्स एक्सरसाइज करें, जिससे कि आपका स्टूल इजीली पास हो, ना कि उसकी जगह पर आप जोर ज़्यादा लगाएं, क्योंकि इसकी वजह से आपको बवासीर की समस्या हो जाती है। अब जानते हैं टॉयलेट क्लीनिंग में ब्लीच का इस्तेमाल। जी हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि अपने वॉशरूम और टॉयलेट को साफ और कीटाणु मुक्त रखना बेहद ज़रूरी है, लेकिन बहुत से लोगों को आदत होती है कि वे अपने टॉयलेट को साफ रखने के लिए क्लीनिंग एजेंट का इस्तेमाल करते हैं जिसमें ब्लीच होता है। दरअसल ब्लीच यूज करने के बाद वह केमिकल्स और जहरीली गैस रिलीज करता है, जिसे अगर आप सांस के जरिए अंदर ले लें तो सीने में जलन, आंखों में जलन, रैशेज और सांस से जुड़ी कई दूसरी बीमारियां हो सकती हैं। लिहाजा टॉयलेट क्लीनिंग के लिए ब्लीच वाले क्लीनिंग एजेंट की बजाय नेचुरल क्लीनर्स का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर होगा आपकी स्वास्थ्य की दृष्टि से। इसके अलावा टॉयलेट का ढक्कन बंद न करना। जी हाँ, यह सबसे कॉमन गलती है जो ज़्यादातर लोग करते हैं। जी हाँ, बिना इस बात के बारे में सोचे कि वह खुद को हेल्थ से जुड़े कितने बड़े रिस्क में डाल रहे हैं। अगर आप टॉयलेट का ढक्कन खुला रख करके फ्लश करते हैं तो टॉयलेट का गंदा पानी और उसके साथ कई और चीज़ें, कीटाणु और बैक्टीरिया की छींटा आपके ऊपर आ जाएंगी, जिससे आपको कई तरह का इन्फेक्शन और बीमारियां हो सकती हैं। लिहाजा हमेशा टॉयलेट का ढक्कन बंद करके ही फ्लश करना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखना चाहिए अगर आप आजीवन स्वस्थ रहना चाहते हैं तो। ये थी कुछ एक कॉमन गलतियां जो हम सभी टॉयलेट में जा कर के करते हैं, इनसे बचना चाहिए अगर स्वस्थ रहना है तो। कैसी लगी ये जानकारी आप सभी अपने कमेंट्स के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं। साथ ही साथ आपके मन में कोई सवाल है तो वो भी हमें लिख भेजें, हम उस टॉपिक पर भी वीडियो आपके लिए ज़रूर बनाएंगे। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट्स ज़रूर करें ताकि मैक्सिमम लोगों तक वीडियो पहुंच पाए। मिलते हैं आप सभी से नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।